प्यारे बच्चों, LGR Study में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि बायोलॉजी का जो आपका चैप्टर है जीव जनन कैसे करते हैं, इस चैप्टर का हम लोगों ने 100% कंसेप्ट जो है पढ़ाई कर लिया है और इस चैप्टर से रिलेटेड सारे के सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन का भी हम लोगों ने डिस्कशन जो है कर लिया है। तो आज हम इस चैप्टर से रिलेटेड महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखने वाले हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। टॉप 30 ऑब्जेक्टिव प्रश्न आप इसे कह सकते हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा सेलेक्टिव क्वेश्चन आज हम लोग करने वाले हैं, जिस टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे। चीज़ों को सीखने समझने का कोशिश कीजिएगा और जितने बच्चे अगर अभी तक LGR Study app डाउनलोड नहीं किए हैं तो ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि उभयलिंगी जीव का उदाहरण है। उभयलिंगी जीव क्या होता है और ये उभयलिंगी जीव के सारे उदाहरण हम आप लोगों को पढ़ा चुके हैं। यहाँ पर एक के लिए जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका क होगा, यानी कि हाइड्रा जो है वो उभयलिंगी जीव है। इसमें नर जनन तंत्र और मादा जनन तंत्र एक ही जीव में पाए जाते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे प्यारे बच्चों हम लोग दो नंबर क्वेश्चन के लिए। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा जंतु उभयलिंगी नहीं है? तो कौन सा उभयलिंगी नहीं है? तो यहाँ पर आपको जो है याद रखेंगे कि मछली, मछली में नर अलग होते हैं और मादा अलग होते हैं, इसीलिए आप इसे उभयलिंगी नहीं कह सकते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे प्यारे बच्चों तीन नंबर प्रश्न के लिए। क्वेश्चन है कि फूल में नर जनन अंग हैं, तो फूल के नर जनन अंग को हम लोग पुंकेसर कहते हैं। तो ए ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे आपके चार नंबर प्रश्न का। क्वेश्चन है कि अंडाणु निषेचत, निषेचित होता है, यानी कि अंडाणु का निषेचन जो है कहाँ पर होता है? तो ये हम आप लोगों को बता चुके हैं कि अंडाणु का जो निषेचन है वो फैलोपियन नलिका में होता है। ये आप लोग जानते हैं, जो अंडाशय से अंडाणु को निकाल करके गर्भाशय तक लाने के लिए जो रास्ता है उसे ही फैलोपियन नलिका कहते हैं और निषेचन वही होती है, यानी कि अंडाणु से शुक्राणु वहीं पर जाके मिलते हैं। नेक्स्ट, पुष्प के केंद्र में अवस्थित मादा जनन अंग जो है उसे क्या कहते हैं? तो पुष्प के केंद्र में जो मादा जनन अंग होते हैं प्यारे बच्चों उसे कहते हैं स्त्री केसर। क्या कहते हैं? स्त्री केसर कहते हैं। तो ये आप याद रखें। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों की जीव जिस प्रक्रम द्वारा अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उस प्रक्रम को हम क्या कहते हैं? तो जीव जिस प्रक्रम द्वारा अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं उसे हम कहते हैं जनन, और जनन के माध्यम से ही सभी जीव अपनी संख्या में वृद्धि करते हैं। नेक्स्ट है कि अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। तो मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन किस जीव में होता है? तो याद रखेंगे यीस्ट में। किसमें? यीस्ट, यानी कि आपका यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये क ख ग घ है क्योंकि एक साथ हिंदी इंग्लिश टाइप करने में हल्का प्रॉब्लम आता है, तो ऑप्शन भी आपका हिंदी में ही टाइप कर दिया गया है। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नहीं देखना, बस आंसर से मतलब रखना है और कंसेप्ट से मतलब रखना है। आठ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन जो है बैक्टीरिया जनित, यानी कि बैक्टीरियल जिसे कहते हैं या फिर बैक्टीरिया से होने वाले लैंगिक जनन जो है संचारित रोग है। तो बैक्टीरिया से होने वाले लैंगिक जनन संचारित रोग जो है ना वो सिफिलिस है। क्या है? सिफिलिस बैक्टीरिया से होते हैं, एड्स तो वायरस से होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे नौ नंबर क्वेश्चन के लिए कि सर्जिकल विधि द्वारा यानी कि ऑपरेशन के द्वारा फैलोपियन नलिका को अवरुद्ध करना क्या कहलाता है। फैलोपियन नलिका को काट करके बांध दिया जाता है ताकि अंडाणु शुक्राणु से ना मिले। इस विधि को आ, क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तो इस ऑप्शन के अनुसार देखा जाए तो हम नौ के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा स्त्री नसबंदी या बंध्याकरण आप इसे कह सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करेंगे दस नंबर क्वेश्चन के लिए। पूछा जा रहा है कि corpus luteus luteum sorry corpus luteum से स्रावित हार्मोन को हम क्या कहते हैं? तो कॉर्पस ल्यूटियस से जो हार्मोन स्रावित होते हैं प्यारे बच्चों उसे हम कहते हैं प्रोजेस्टेरॉन। क्या कहते हैं? प्रोजेस्टेरॉन। यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा, इंग्लिश नाम है कॉर्पस ल्यूटियस, ये आप याद रखेंगे। <clears throat> नेक्स्ट है निम्नलिखित में कौन लैंगिक जनन संचारित रोग है? तो लैंगिक जनन संचारित रोग सबसे फेमस यहाँ पर अगर देखा जाए एड्स भी लैंगिक जनन संचारित रोग है, गोनोरिया भी है और टाइफाइड नहीं है भाई साहब, तो टाइफाइड नहीं है तो क और ख ही आपका सही आंसर होना चाहिए, यानी कि डी, क और ख दोनों आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे प्यारे बच्चों आपके बारह नंबर क्वेश्चन का, डेंगू उत्पन्न करने वाला मच्छर किस तरह के जल में होता है? मैं बताता हूं कि जो बच्चे नहीं पढ़ेंगे ना वो हंड्रेड परसेंट गंदा जल मार के आएगा, लेकिन याद रखिएगा कि डेंगू उत्पन्न करने वाला जो मच्छर है वो साफ जल में पाए जाते हैं। कहाँ पाए जाते हैं? साफ जल में। नेक्स्ट है कि नर युग्मक और मादा युग्मक के संलयन यानी कि एक होना यानी कि मिलने को क्या कहते हैं? तो आप बहुत ही डिटेल में पढ़ाई कर चुके हैं इसके बारे में, इसे निषेचन कहते हैं। क्या कहते हैं? निषेचन। <clears throat> नर युग्मक क्या है? तो नर युग्मक है शुक्राणु और मादा युग्मक क्या है? अंडाणु। शुक्राणु और अंडाणु का मिलना ही निषेचन होता है। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों आपका चौदह नंबर क्वेश्चन, मानव में नर जनन ग्रंथि कहलाता है। तो मानव में जो नर जनन ग्रंथि है वो कौन है, किसके द्वारा जो है ना बच्चे को जन्म देने की क्षमता पुरुषों में देखा जाता है? तो वृषण, कौन चीज? वृषण आपका जो है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों आपका क्वेश्चन है पंद्रह नंबर की लड़कों में यौवनावस्था के लक्षणों का नियंत्रण करने वाला जो हार्मोन है वो कौन है? तो जवानी को या फिर यौवना, यौवन की अवस्था को दिखाने वाला जो आपका हार्मोन है वो है टेस्टोस्टेरोन। कौन है? टेस्टोस्टेरोन आपका याद रखेंगे, जिसमें टेस्टोस्टेरोन कम होता है उसका दाढ़ी मूछ जल्दी वगैरह ये नहीं आता है, ये आप याद रखें। नेक्स्ट है कि अलैंगिक जनन की विधि है। तो आपका सोलह के लिए जो राइट आंसर होगा वो देखिए अलैंगिक जनन मुकुलन भी है, बीजाणु जनन भी अलैंगिक जनन ही है और विखंडन भी अलैंगिक जनन ही है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल सोलह के लिए जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्यारे बच्चों बात करेंगे निम्नलिखित में कौन एक प्रोटोजोआ जनित लैंगिक जनन संचारित रोग है। प्रोटोजोआ से होने वाले लैंगिक जनन संचारित रोग कौन है? तो यहाँ पर सत्रह के लिए जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो होगा टाइकोमोनिएसिस। टाइकोमोनिएसिस आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अठारह नंबर क्वेश्चन की निम्नलिखित में कौन विषाणु जनित लैंगिक जनन संचारित रोग है? यानी कि वायरल विषाणु यानी कि वायरस से होने वाला जो लैंगिक जनन संचारित रोग है वो कौन है? तो अठारह के लिए प्यारे बच्चों जो राइट आंसर हो जाएगा वो एड्स हो जाएगा, बहुत ही फेमस बीमारी है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग उन्नीस के लिए, मुकुलन द्वारा प्रजनन किसमें होता है? तो उन्नीस के लिए आपका राइट आंसर होगा यीस्ट, मुकुलन द्वारा यीस्ट में प्रजनन होता है। नेक्स्ट है आपका कि द्विखंडन जो है, द्विखंडन होता है, द्विखंडन किसमें होता है? तो द्विखंडन आप जानते हैं कि अमीबा में होता है, पैरामीशियम में भी होता है और यूग्लीना में भी होता है। तो इन सभी में आपका याद रखने की कोशिश करेंगे। नेक्स्ट प्यारे बच्चों बात करेंगे कि एक लिंगी पुष्प का उदाहरण है। तो हमने आपको बताया भी था कि एक लिंगी पुष्प पपीता है। अगर देखा जाए तो पपीता का पुरुष पौधा अलग और नर पौधा अलग देखा जाता है कई बार, ठीक है। नेक्स्ट, द्विखंडन एवं बहुखंडन विधि से उत्पन्न वंशजों को क्या कहते हैं? तो द्विखंडन और बहुखंडन विधि से जो वंशज उत्पन्न होते हैं उसे प्यारे बच्चों कहते हैं अनुजात। क्या कहते हैं? अनुजात कहते हैं। नेक्स्ट है कि पौधों के मादा युग्मक को क्या कहते हैं? तो तेईस के लिए जो आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा वो अंडाणु होगा। पौधा का जो मादा युग्मक है अंडाणु, और नर युग्मक जो है वहाँ पर अगर देखा जाए तो जो आपका हाँ, कण जो था परागकण, ठीक है, वो आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट है प्यारे बच्चों चौबीस के निम्नलिखित में कौन एक उभयलिंगी जंतु है? तो उभयलिंगी जंतु के बारे में यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है। तो उभयलिंगी जंतु केचुआ है। केचुआ में स्त्री और पुरुष अलग नहीं होते हैं। नेक्स्ट है कि किसमें अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है? मुकुलन के द्वारा अलैंगिक जनन किसमें होता है? तो देन यहाँ पे ट्वेंटी फाइव का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपका जो है ना यीस्ट होगा। मुकुलन ये दो बार आ गया। नेक्स्ट है कि पराग कोश में पाया जाता है, तो पराग कोश में पाया जाएगा छोटा छोटा परागकण। क्या पाया जाएगा? परागकण पाया जाएगा। नेक्स्ट आप जो है आगे बढ़ते हैं। सत्ताईस है कि अंडोत्सर्ग के बाद, यानी कि अंडे का जब जो है ना वो अंडाशय से निकल जाते हैं उसके बाद परिपक्व ग्राफियन है ना फॉलिकल किस आ, में परिवर्तित हो जाती हैं, ये आपको बताना है। तो सत्ताईस के लिए जो आपका राइट आंसर होगा वो ए होगा, कॉर्पस ल्यूटियम में, ये आप याद रखें। नेक्स्ट है कि लैंगिक जनन संचारित रोग हैं। लैंगिक जनन संचारित रोग अगर देखा जाए तो चेचक तो है नहीं, प्लेग भी नहीं है, पीलिया भी नहीं है, तो एड्स। एड्स आपका सबसे फेमस है इस क्षेत्र में। पूर्ण विकसित अंडाशय कहलाता है। जब अंडाशय पूरा विकसित हो जाता है तो वो हम उसे क्या कह सकते हैं, तो वो कहलाएगा फल। जब अंडाशय पूरा विकसित हो जाने के बाद क्या बनता है, फल बनता है। बीज विकसित होता है तो क्या होता है भाई साहब, बीज विकसित होता है कहाँ पर, तो बीज विकसित होगा बीजांड में। कहाँ पर, बीजांड में। तो यहाँ पर आपका जो ए ऑप्शन है बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। इस तरह से तीस मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन हम लोगों ने देखा है और इससे आगे और भी हम लोग क्या करते रहेंगे, देखते रहेंगे। थैंक यू सो मच आप सभी को सेशन में लास्ट तक बने रहने के लिए। एंड आप लोग जो है शेयर जरूर कर दीजिएगा अपने दोस्त मित्र भाई बहन के पास। Telegram से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइएगा और जो है ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा। Facebook से भी जुड़ सकते हैं हमारे साथ और ऑनलाइन आप इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हैं। थैंक यू सो मच. मिलेंगे हम लोग जो है अगले क्लास में, तब तक अपना ख्याल रखिए और LGR Study देखते रहिए। Good bye, take care.